पेपर लीक कराने वाले गिरोह चल रहे हैं।
कि JSSC CGL का त्राहीमान त्राहीमान पूरे झारखंड के छात्र कर रहे हैं। अभी जो है फिलहाल आपको बता रहे हैं कि लगभग सीजीएल के एग्जाम रद्द करवाने के लेकर कहाँ कहाँ तक जो है पहुँच गए लोग, कहाँ कहाँ तक नहीं पहुँच गए, मोदी तक भी पहुँच गए कि सीजीएल के एग्जाम रद्द होना चाहिए, मोदी पास पहुँच गए।
सरकार के संरक्षण में,
ऐसा लग रहा है कि जैसे मोदी जी भी सीजीएल के एग्जाम जो है तुरंत वो रद्द करवा देंगे।
प्रदेश सरकार के संरक्षण में यहाँ पेपर लीक कराने वाले गिरोह चल रहे हैं।
और मोदी जी का भी शासनकाल में यूजीसी नेट और नीट का भी पेपर लीक हुआ, पूरे भारत देश के छात्र पूरा हताश और निराश और परेशान थे और काफ़ी प्रोटेस्ट किए, लेकिन मोदी जी को उसमें नज़र नहीं आया।
लाखों रुपए में एक एक पेपर बेचकर यहाँ के युवाओं का हक मारा जा रहा है।
लेकिन अभी जो है JSSC CGL में तुरंत नजर आए और पूरे जो है हजारीबाग में ये बोल रहे हैं कि झारखंड में जो है पेपर लीक यहाँ किया जा रहा है, लाखों के संख्या में, लाखों के बजट मतलब लाखों लाखों में पेपर बेचा जा रहा है।
करोड़ों करोड़ों रुपए कमाए जा रहे हैं। ये पैसा उनके मालिकों तक ऊपर तक जाता है।
मोदी जी एकदम बिल्कुल सही बोल रहे हैं, लेकिन थोड़ा देश के बारे में भी चर्चा करते हैं तो सबसे बेहतर होता है।
पूरी सरकार भ्रष्टाचार में डूबी।
जी हाँ साथियों, हम मानते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री साहब गलत हैं।
मेरे नौजवान के प्राण बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ है।
जी हाँ, हम भी मान रहे हैं कि गलत हंड्रेड परसेंट है और JSSC CGL के एग्जाम रद्द होना चाहिए, लेकिन रद्द क्यों नहीं हुआ?
पेपर लीक ने उनकी जिंदगी को तबाह करके रखा।
क्योंकि आज जो है झारखंड बंद भी है। संथाल परगना के माध्यम से श्यामदेव हेम्ब्रम जो है, जो एक तरह से छात्र नेता भी हैं, जो कि 60-40 में पूरे संथाल परगना जो है हम लोग के इशारे पर वो बंद किए थे और जो है पूरे एक राज्य का संदेश दिए थे कि संथाल परगना क्या है नहीं है। ठीक आज जो है इसी प्रकार जो है बंद ऐलान जरूर मतलब कि रहेगा और जबरदस्त ही रहेगा और आप लोग सपोर्ट भी कीजिएगा। चलिए ठीक है, यहाँ तक तो आज झारखंड बंद ही है ही है, लेकिन हम बात कर रहे हैं क्या चीज़ का, सीजीएल एग्जाम रद्द करवाने के लेकर। जी हाँ साथियों, झारखंड के कुछ छात्रों ने वहाँ गए बीजेपी बाबूलाल मरांडी के पास, जाते हैं बाबूलाल मरांडी के पास और क्या बोलते हैं कि सर आप थोड़ा मीडियम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दीजिए ना, अगर और एग्जाम रद्द करवाइए ना और मेरा शासन कल आएगा उस समय आप ले लीजिएगा। आप बताएं कि माननीय मुख्यमंत्री साहब चलिए ठीक है, यहाँ तक भी ठीक है कि चलिए ये नहीं ले पा रहे हैं तो बीजेपी के भी सरकार झारखंड में आया था उस समय जो है बीजेपी भी नहीं ले पाया था JSSC CGL का, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अब जो है संजय सेठ पास भी ज्ञापन सौंपा गया कि संजय सेठ जी आप ले लीजिए, ज्ञापन सौंपा गया कि JSSC CGL का। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो लोकसभा में उठाएंगे और वहाँ के लोकसभा का अध्यक्ष सुनेंगे और JSSC CGL का पेपर मतलब कि रद्द होगा लोकसभा में, दिल्ली में उठाएंगे आवाज़, ऐसे अभ्यर्थी मिले। चलिए यहाँ तक भी ठीक था, हो गया। लेकिन बात यह रहा कि जेएमएम के नेताओं से अगर माननीय मुख्यमंत्री साहब से अगर मिलकर वही चीज़ बात विचार जो बात विचार विमर्श करने से हो सकता था कि माननीय मुख्यमंत्री साहब संज्ञान में जरूर लेते, अगर जो भी झारखंड के मंत्रियों पास अगर जाते तो जरूर संज्ञान में हो सकता था, लेते लेते। लेकिन मेरे कहने का मकसद यह है कि अगर बीजेपी के पास आप जा रहे हैं, आग लगाने के लिए जा रहे हैं, तो भाई ऑलरेडी यहाँ जेएमएम जो है माननीय मुख्यमंत्री साहब और रद्द जो करने वाली है और नहीं रद्द करेगी, क्योंकि वो जान रहे हैं कि वो बीजेपी के दलाल है, गिरोह है और उन लोग जो है कार्यकर्ता के रूप में काम भी करता है। और माननीय मुख्यमंत्री के पास ये चीज़ सारा सबूत है कि उन लोग बीजेपी का एजेंट है। ये आपको रियली बता रहे हैं, ऐसा मत सोचिएगा कि योगेश चंद्र भारती जो है माननीय मुख्यमंत्री साहब से मिले हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो सच्चाई है और जो हम बोलते हैं वही होता है। जी हाँ, चलिए जेएमएम के नेताओं पास नहीं जा रहे हैं मिलने के लिए, तो वही अगर ज्ञापन छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो पास जाते हैं, छात्र नेता मनोज यादव पास जाते हैं, टाइगर जयराम महतो जेबी केएसएस के सुप्रीमो पास जाते हैं, तो भैया कहीं ना कहीं JSSC CGL रद्द होता। लेकिन इन छात्र नेताओं पास ज्ञापन नहीं सौंपने के वजह आज मंत्रियों पास जा रहे हैं, जबकि पीएम का भी औकात नहीं है कि JSSC CGL का पेपर रद्द करवा दे। जी हाँ साथियों, आप लोग देख लीजिएगा। और यहाँ गुमराह छात्रों के करवाया जा रहा है। दिन प्रतिदिन जो है समय बहुत कम है, दिन बहुत कम है, आचार संहिता लागू होने वाला है। सभी छात्र सोच रहे हैं कि झारखंड बंदी कौन करेगा, कौन अगुवाई करेगा, और छात्र इसी में परेशान है। और दिन रात छात्र हमको भी फोन कर रहे हैं, छात्र नेता मनोज यादव को भी फोन कर रहे हैं, छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो को भी फोन कर रहे हैं, और बहुत कोई जेबी केएसएस के सुप्रीमो टाइगर जयराम महतो के भी परेशान कर दिए हैं। और, और तो और है ही है, लेकिन इसमें बात यह सोचने वाली है कि फिर भी जो है छात्र, कुछ कुछ जो छात्र है अंधभक्त बनकर बैठे हुए हैं कि भैया मेरे लिए वही जो है भोले बाबा है। भोले बाबा आप कृपा कीजिए, आप ही कुछ कीजिएगा, आपके पास ज़्यादा अनुभव है, आपके पास सब कुछ अनुभव है। अरे भैया आप इतना तेज तराज हैं और किसी के भोले बाबा बना रहे हैं, आप ऐसो बनने के लिए, अधिकारी बनने के लिए आप इतना जोर लगा रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम अधिकारी बनेंगे। आप अगर अधिकारी बनने का ताकत रखते हैं तो क्यों नहीं अपने से पीएम से मिलने गए हैं। जेएसएससी के अभ्यर्थी ही सभी जाते हैं वहाँ पर, जितने भी तमाम थे, ताकि जो अपना दुख बयां कर सकते थे कि हम इतना दिनों से हम तैयारी कर रहे हैं। आप ही बताइए कि हजारीबाग में तमाम जितने भी अभ्यर्थी हैं वहीं से ज़्यादातर सेलेक्ट होते हैं बच्चे, चाहे दरोगा हो, चाहे सब आईआरबी हो, चाहे जितना भी एग्जाम होता है सबसे ज़्यादा बच्चे, और वहीं सेटिंगबाजी भी होता है, वहीं धांधली भी होता है, ये भी बात सच्चाई है। लेकिन बात यह है कि क्या हजारीबाग के बच्चे कंपटीशन का तैयारी करने वाले क्या तेज तराज नहीं है? क्या मोदी जी से डिस्कशन नहीं कर पाते हैं? ये हैरान करने वाली बात है और ये सच्चाई है कि क्या कितने आज जो है हजारीबाग से जो छात्र आए हैं, हजारीबाग से जो छात्र आए चलकर डेढ़ सौ किलोमीटर यहाँ सौ सौ किलोमीटर चलकर जेएसएससी ऑफिस आ सकते हैं। क्या मानिए हमारे जो पीएम मोदी साहब से बातचीत नहीं कर सकते थे? सो बताइए, किसी में हिम्मत नहीं हुआ? सभी छात्रों में हिम्मत था और बात भी करते, लेकिन मिलवाया नहीं गया। जो बीजेपी के एक तरह से बोल सकते हैं, आप लोग तो जान ही रहे हैं, तो वही हाल हुआ। आप ही लोग बताइएगा कि क्या कौआ पाउडर सोचेगा, कौआ की पाउडर हम लगा ले, नवरत्न पाउडर, और हम कबूतर बन जाए, तो क्या कबूतर कभी कबूतर बन पाएगा? कौआ कौआ काले के काले रहेगा और कबूतर जो है सफ़ेद के सफ़ेद ही रहेगा। इसलिए कुछ शिक्षकों ने सोचा, आदरणीय आदरणीय चाणक्य शिक्षकों ने सोचा कि हम एक शिक्षक हैं तो हम नेता बन जाएंगे, और यहाँ जो है नहीं बन पाए। यही यार कौआ और कबूतर का हाल इसमें शिक्षक को हो गया। आज इन लोग गायब है चारों तरफ, आज हाथ पैर मार रहे हैं कि किसी तरह जो है जो है तैराकी में जिस तरह जो हाथ पैर मारते हैं कि किसी तरह किसी तरह पहुँचे, तो आज इन लोग का इसी तरह हाल हो गया है झारखंड में कि सभी बच्चे लगभग जान गए हैं कि क्या हो गया है हम लोग के साथ, क्या हम लोग के साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया। सभी छात्र ये चीज़ जान रहे हैं, लेकिन फिलहाल इस बात के हम इसलिए रखें क्योंकि बहुत दुख हुआ कि हजारीबाग के क्या छात्र, तेज तरार छात्र, लाइब्रेरी में पढ़ने वाला छात्र मोदी जी से क्यों नहीं भेंट किए, हम ये चीज़ पूछना चाह रहे हैं। और तमाम चलिए, मेरा मुद्दा है कि एग्ज़ाम कैसो भी रद्द करवाना है, लेकिन जो सच्चाई था आपके पास रख दिए। फिलहाल जो है आज का जो है झारखंड बंदी है, आप लोग प्रोटेस्ट में सपोर्ट कीजिए, साथ दीजिए। और फिलहाल जो है हम लोग का रणनीति बन चुका है, क्या करना है नहीं करना है, बहुत ही जल्द इसका घोषणा होने वाला है। और जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। बाद बाकी अगर जिसको भी दुख लगा होगा इस वीडियो से तो माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि मेरा जो जो हम जो बात करते हैं डंके की चोट पे बात करते हैं, चाहे लहरे चाहे लहरे चाहे उसको मीठा लगे, चाहे दर्द ना लगे, ठीक है। तो चलिए सभी के जोहार, नमस्कार। और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा। बाद बाकी आप सीजीएल के एग्जाम के बारे में क्या सोचते हैं नहीं सोचते हैं, कमेंट्स बॉक्स में खचाखच।